Hello everyone, thanks for watching your favourite YouTube channel IELTS Plaza. Welcome back in another video. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईडीपी के बारे में। बच्चे आईडीपी को ब्लेम कर रहे हैं, जानेंगे वो किस रिलेटेड आईडीपी को ब्लेम कर रहे हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए भी, अगर आप भी अपना IELTS का एग्जाम देने वाले हैं। अगर आपने IELTS का एग्जाम दे दिया है और आपने रिजल्ट की वेट कर रहे हैं, तब भी ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बस एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ कि अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हर एक मॉड्यूल के बारे में टिप्स एंड ट्रिक्स आपको जहां पर मिलेगी, ठीक है। आईडीपी की तरफ से कोई न्यू Update आती है उसकी इन्फॉर्मेशन आपको जहां पर मिलेगी, और, और भी काफ़ी बेनिफिट है चैनल को सब्सक्राइब करने के। अगर आपको हमारा मटेरियल बाय करना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए आपको हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज करना होगा। इंस्टाग्राम आईडी का link मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ नहीं करते तो आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। तो फिर स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। काफ़ी बच्चे मुझे ये कहते हैं कि सर मेरा जो रिजल्ट है वो रिपीट हुआ है, मैंने पहले एग्जाम दिया था, अब भी मैंने एग्जाम दिया है, डिट्टो मेरा सेम रिजल्ट आया है। जब मैं उनसे स्क्रीनशॉट लेता हूँ तो बिल्कुल ही डिफरेंट होता है। बच्चे कहते हैं कि मान लीजिए कि उनका एक मॉड्यूल में रिजल्ट रिपीट हो गया, उसको हम नहीं कहेंगे कि रिजल्ट रिपीट हुआ है। रिजल्ट जो रिपीट होता है इसका मतलब क्या है, अगर आपका चारों के चारों मॉड्यूल में डिट्टो बैंड स्कोर आता है तब आपका माना जाता है कि रिजल्ट रिपीट हुआ है, जो कि बहुत ही रेयर चांसेस होते हैं कि ऐसा कभी भी नहीं होगा कि आपका चारों के चारों मॉड्यूल में डिट्टो बैंड स्कोर आ जाएगा, ठीक है। अगर आपका आता है तब कह सकते हैं कि हो सकता है कि जो आपका रिजल्ट है वो रिपीट हुआ है। कई बच्चे ऐसे कह देते हैं कि पहले मेरे लिसनिंग में फाइव एंड फाइव आए थे, इस बार मेरी राइटिंग में फाइव एंड फाइव आ गए और बाकियों में सिक्स है, क्या मेरा रिजल्ट रिपीट हुआ है? तो नहीं, आपका जो रिजल्ट है वो रिपीट नहीं हुआ, ऐसा नहीं होता। अगर चारों मॉड्यूल में डिट्टो बैंड स्कोर है तब हम मान सकते हैं कि आपका रिजल्ट रिपीट हुआ है, ठीक है। तो ये जो डाउट है अपने माइंड से निकाल दो। आईडीपी को इस रिलेटेड हम ब्लेम नहीं कर सकते क्योंकि इसमें आईडीपी की कोई गलती नहीं है, परफॉर्मेंस ऊपर नीचे हो जाती है। अपनी प्रेपरेशन पर ज़्यादा ध्यान दो, अपना जो टारगेट है उसको ज़्यादा रखो। अगर आप सोच रहे हैं कि मेरा सिक्स बैंड स्कोर आ जाए किसी भी तरीके से, तब आपको सेवन बैंड की प्रेपरेशन करनी चाहिए, तब आपको बैंड स्कोर लेने से कोई भी नहीं रोक सकता। बाकी आपको कोई भी हेल्प चाहिए तो आप हमें कमेंट कर कर बता सकते हैं, आपकी हर एक टाइप से हेल्प की जाएगी। और इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you so much.